नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। आज उद्धव कैबिनेट में उप मुख्यमंत्री बन सकते हैं अजीत पवार, आदित्य ठाकरे भी बन सकते हैं मंत्री। जी हां, महाराष्ट्र में uddhav thackeray के नेतृत्व में बनी महाविकास अघाड़ी सरकार के गठन के करीब एक महीने के बाद आज पहला कैबिनेट विस्तार होने वाला है। इसी बीच खबर है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता अजीत पवार उप मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। उनके नाम को लेकर काफी समय से चर्चा चल रही थी, हालांकि किसी भी पार्टी ने स्पष्ट तौर पर उनके नाम की घोषणा नहीं की थी। इससे पहले माना जा रहा था कि अजीत uddhav thackeray के साथ पद एवं गोपनीयता की शपथ लेंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। इसके अलावा 36 नए मंत्रियों को भी मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है। प्रशांत किशोर ने एनआरसी को लेकर soniya gandhi की चुप्पी पर उठाए सवाल, कहा एनपीआर सरकार का पहला कदम। जी हां, जनता दल यूनाइटेड के उपाध्यक्ष और राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने एक बार फिर नागरिकता कानून एनआरसी और एनपीआर को लेकर केंद्र सरकार पर हमला बोला है। इतना ही नहीं, प्रशांत किशोर ने नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स के मुद्दे पर कांग्रेस अध्यक्ष soniya gandhi की चुप्पी पर सवाल उठाया है। न्यूज एजेंसी एएनआई को दिए इंटरव्यू में प्रशांत किशोर ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष के एक बयान से एनआरसी के मुद्दे पर कांग्रेस का रुख साफ होगा। प्रशांत किशोर ने कहा कि मेरा सवाल और चिंता का विषय यह है कि कांग्रेस अध्यक्ष आधिकारिक रूप से यह क्यों नहीं कह रहे हैं कि एनआरसी को कांग्रेस शासित राज्यों में अनुमति नहीं दी जाएगी। धरने और प्रदर्शन करना अलग बात है, लेकिन इस मुद्दे पर कांग्रेस अध्यक्ष की ओर से एक भी आधिकारिक बयान न आना समझ से बाहर है। अब फेसबुक नहीं चला पाएंगे भारतीय नौसैनिक, बेस और युद्धपोतों पर स्मार्टफोन ले जाने पर भी पाबंदी। जी हां, भारतीय नौसेना ने सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए नौसेना कर्मियों को फेसबुक के प्रयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है। साथ ही नौसेना के ठिकानों, डॉकयार्ड और ऑन बोर्ड युद्धपोतों पर स्मार्टफोन ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। यह कठोर कदम इसलिए उठाया गया है क्योंकि हाल ही में 7 नौसैनिकों को सोशल मीडिया पर दुश्मन को खुफिया एजेंसियों को संवेदनशील सूचनाएं लीक करते पकड़ा गया है। गौरतलब है कि आंध्र प्रदेश पुलिस ने 20 दिसंबर को पाकिस्तानी संपर्क वाले एक जासूस रैकेट का पर्दाफाश करने का दावा करते हुए भारतीय नौसेना के 7 कर्मियों को इस सिलसिले में गिरफ्तार किया था। पुलिस की ओर से जारी एक बयान के अनुसार पुलिस की खुफिया शाखा ने केंद्रीय खुफिया एजेंसियों और नौसेना के खुफिया विभाग के साथ मिलकर ऑपरेशन डॉल्फिन्स नोज चलाया था और इस जासूसी रैकेट का पर्दाफाश किया था।
असदुद्दीन ओवैसी बोले, सरकार देश के अंदर फूट डालना चाहती है। जी हां, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के प्रमुख और हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर और नागरिक संशोधन कानून लागू करके सरकार देश के अंदर फूट डालना चाहती है। उन्होंने कहा कि इस कानून का जबरदस्त विरोध किया जाएगा। किशनगंज के रुईदासा मैदान में संविधान बचाओ देश बचाओ रैली को संबोधित करते हुए ओवैसी ने प्रधानमंत्री narendra modi पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि modi सरकार इन कानूनों के जरिए बाबा साहेब और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के सपनों को तोड़ रही है। उन्होंने कहा कि ये मसला सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, बल्कि यह सभी 130 करोड़ लोगों का मसला है। इस पर हम लोगों को गंभीरता से विचार करना चाहिए और इसका विरोध लगातार किया जाएगा। हिंदी सम्मान समारोह में बोले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, कहा कुछ लेखकों ने देश के युवाओं को बरगलाया। जी हां, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आयोजित तैंतालीसवें हिंदी सम्मान समारोह में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी शिरकत करने पहुंचे। इस दौरान उन्होंने कार्यक्रम में मौजूद लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि कुछ लेखकों ने हमारे साहित्य को अलग-अलग तरीके से तोड़ने मरोड़ने का प्रयास किया है। उन्होंने कहा कि हमारे देश के युवाओं को उन्होंने बरगलाने की कोशिश की। कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता को बिना हेलमेट प्रियंका गांधी को यात्रा कराना पड़ा महंगा, पुलिस ने काटा इकसठ सौ रुपए का चालान। जी हां, उत्तर प्रदेश की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने बीते शनिवार को रिटायर्ड आईपीएस अफसर आर एस दारापुरी के परिजनों से मुलाकात की। इस दौरान प्रियंका गांधी को पुलिस द्वारा रोके जाने के बाद पार्टी के कार्यकर्ता ने दोपहिया वाहन पर बैठाकर उन्हें एस आर दारापुरी के घर पहुंचाया था। दारापुरी के घर जाते वक्त ना तो उन्होंने हेलमेट पहना हुआ था और ना ही उनके पार्टी के कार्यकर्ता ने। आपको बता दें कि इस मामले के बाद ट्रैफिक पुलिस ने कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता को हेलमेट न पहनने के लिए जुर्माने के रूप में इकसठ सौ रुपये का चालान काटा है।